नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक InternetClock बनाना सिखाऊंगा p10 board पर बनी हुई। ठीक है, आप देख सकते हैं ये p10 board है जिसका साइज़ लगभग वन फीट होता है और काफ़ी बड़ा डिस्प्ले है ये। इस पर एक InternetClock, InternetClock मतलब इसका जो टाइम है वो Internet से स्टोर होता है, इसलिए हमेशा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम इसके ऊपर शो होगा, हमेशा टाइम करेक्ट मिलेगा। ओके, इस क्लॉक को कैसे बनाना है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए बहुत ही आसान है इस क्लॉक को बनाना। इसको पावर दिया है हमने एक यूएसबी पावर बैंक से, इसको आप मोबाइल चार्जर से भी पावर दे सकते हैं। ठीक है, अभी देखिए वर्क कैसे करते हैं। ये तो एक सिंपल p10 board है और इसके पीछे लगा हुआ है एक हमारा बनाया हुआ कंट्रोलर। ये जो कंट्रोलर है आप देख सकते हैं एक शील्ड टाइप बनाया है जो इसके कनेक्टर में सीधा फिक्स हो जाता है। इसको मैं यहाँ पर निकाल के आपको बताता हूँ। देखिए E S P NodeMCU eight two six six chip के ऊपर ये बना हुआ है। ठीक है, इसकी प्रोग्रामिंग की ज़रूरत नहीं है इस वीडियो में। मैं आपको बिना प्रोग्रामिंग के इस क्लॉक को बनाना सिखाऊंगा। जिनको प्रोग्रामिंग का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है वो भी इस क्लॉक को बना पाएंगे। देखिए दोस्तों, ये जो NodeMCU board है ये वाईफाई वाला बोर्ड है। ठीक है, तो एक स्मार्टफोन से ये Internet से टाइम स्टोर करता है और वो टाइम को ये डिस्प्ले करता है हमारे p10 board पर। ठीक है, इसे कैसे बनाया है मैं पूरा इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। देखिए ये इसकी यूएसबी केबल है जिसके थ्रू हम इसे कंप्यूटर से इंटरफेस करेंगे और इसमें एक सॉफ्टवेयर अपलोड करेंगे। ठीक है, बहुत ही आसान है सॉफ्टवेयर अपलोड करना। अगर बेसिक कंप्यूटर चलाना आपको आता है तो आप इसको कर पाएंगे। साथ ही मैं एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि NodeMcu ESP8266 के ऊपर मैंने पूरा एक अलग चैनल बनाया है जिसमें मैंने इसकी प्रोग्रामिंग सिखाई है। ठीक है, हालांकि आज के इस प्रोजेक्ट में तो हमें प्रोग्रामिंग की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बिना प्रोग्रामिंग के हम बना लेंगे, लेकिन अगर आप इसकी बेसिक प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं तो आप मेरे उस चैनल को बिल्कुल फॉलो कीजिए। मैंने ब्लॉग भी बनाया जिस पे आपको नोट्स मिल जाएंगे और ये सब कुछ टोटली फ्री मैं आपको सिखा रहा हूँ। ठीक, सबसे पहले हम इस क्लॉक को ऑन करके इसके फंक्शन देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। ठीक है, तो देखिए इसको हमने जो है कि यूएसबी पावर्ड बनाया है, तो इसे हम पावर बैंक से पावर दे सकते हैं, मोबाइल चार्जर से पावर दे सकते हैं। ठीक है, इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा पोर्टेबल हो जाती है। इसको हम कार में, बसेज में, शॉप में, रेस्टोरेंट में कहीं भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो इसको हमने जो है सबसे पहले यूएसबी केबल को पावर बैंक में लगा देंगे। जैसे ही इसे पावर बैंक में लगाएंगे दो सेकंड में इसके ऊपर टाइम डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। दो सेकंड क्यों लग रहे हैं? क्योंकि ये Internet से कनेक्ट होती है और ये इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को इसमें लोड करती है। ठीक है, तो टाइम हमेशा इसमें करेक्ट ही मिलेगा। इसमें जो है आवर, मिनट और सेकंड्स तो डिस्प्ले होते हैं, साथ में डे भी डिस्प्ले होता है। ठीक है, इसके बाद थोड़ी देर में डिस्प्ले चेंज होता है और ए एम पी एम की जानकारी भी मिलती है और एक मिनट में दो बार ये पूरी डेट बताती है जिसमें डेट, मंथ और ईयर आता है। ठीक है, तो इस तरह से ये डिस्प्ले होती है। आप इसको बहुत ही अच्छा गिफ्ट बनाकर किसी को भी दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो है एक तरह से एडवर्टाइजिंग मीडियम भी बन जाएगी, जिसमें क्या होता है कि आपका कस्टम मैसेज इसके ऊपर स्क्रॉल करता हुआ दिखाई देगा। देखिए अभी एक मैसेज आपको जो है यहाँ पर डिस्प्ले किए करता हुआ दिखाई देगा। ऊपर तो टाइम रहेगा, नीचे वाली लाइन में आपको आपकी शॉप का नाम, आपके बिजनेस का नाम या कुछ भी जो आप सेट कर दें वो इसमें डिस्प्ले करता हुआ दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर आपको मेरा नाम दिखाई दे रहा है और साथ में मोबाइल नंबर। इस तरह से कोई भी कस्टम किया हुआ मैसेज आप यहाँ पर डिस्प्ले कर सकते हैं। तो ये एक तरह से बहुत ही अच्छा गिफ्ट हो गया और एडवर्टाइजिंग मीडियम भी हो गया, ठीक है। और लगभग हज़ार रुपये के अंदर ये पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो एक एक फीट बड़ा क्लॉक एक हज़ार रुपये में आपको नहीं मिलेगा। InternetClock है ये, वाईफाई से जिसमें टाइम सेट होता है और ऑटोमेटिक होता है, आपको मैन्युअली कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो बहुत ही कम कीमत में बहुत ही अच्छा एडवर्टाइजमेंट मीडियम मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो टाइम हमेशा करेक्ट बताएगा और एडवर्टाइजिंग के लिए भी काम आएगा। साथ में बहुत ही अच्छा गिफ्ट है, आप किसी को भी दे सकते हैं। बहुत ही पोर्टेबल है, आप इसको कार में, बसेस में, रेस्टोरेंट्स में, एनीवेयर आप इसको लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अब इसको कैसे बनाना है। I hope आपको प्रोडक्ट तो पसंद आया होगा। स्क्रीन पर मेरा नंबर है, अगर आप बना हुआ क्लॉक चाहते हैं तो भी आपको मिल जाएगा। अगर आप इसका रॉ मटेरियल चाहते हैं तो भी मेरे पास मिल जाएगा। मैं आपको रॉ मटेरियल सप्लाई कर सकता हूँ, आपको बस इसे कनेक्ट करना है और ये चलने लग जाएगा। ओके, चलिए ये सिंगल बोर्ड पे बना है, हम डबल बोर्ड वाला क्लॉक भी आगे लेकर आएंगे आपके लिए, ठीक है। अभी हमने थोड़ा छोटा घर के लिए या किसी ऑफिस के लिए बनाया है। अगर आप किसी को बाहर होर्डिंग में कहीं डिस्प्ले में लगाना चाहते हैं आउटडोर में, तो भी इसको लगा सकते हैं। बड़ा क्लॉक बना के आपको मैं आगे बताऊँगा, ठीक है। तो जो आइटम्स हमें इसे बनाने के लिए चाहिए थे वो कुछ इस प्रकार है। देखिए ये एक p10 board है, ठीक है। p10 board तो आपको रिक्वायर्ड रहेगा ही रहेगा। ये अलग अलग कलर्स में आता है, जिस कलर का भी आप चाहें उस कलर का p10 board परचेस कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही आसान है। और इसको पावर जो है एक यूएसबी के थ्रू दिया है, तो आपको एक पावर बैंक चाहिए या मोबाइल चार्जर चाहिए, ठीक है। आप जानते हैं मोबाइल चार्जर आपको कार्स में भी मिल जाता है, बसेस में भी मिल जाता है, एवरीवेयर आपको मिल जाता है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा ये एक तरह से एडवर्टाइजिंग मीडियम हो जाएगा, आप इसको कहीं भी चला पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसको आपको बस कनेक्ट कर देना है पावर बैंक से। अगर आप एक पावर बैंक से भी इसको चलाते हैं तो आराम से ट्वेंटी फोर आवर तक ये चलता रहेगा, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि इसको हमेशा इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, इसको केवल जब ऑन होता है तब इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, ठीक है। और आप सभी के पास स्मार्टफोन तो होता ही है। तो जो मेन सामान आपको चाहिए वो इस प्रकार है। देखिए मेरे को एक NodeMCU चाहिए जो कि E S P eight two six six wifi chip के ऊपर बना हुआ डेवलपमेंट बोर्ड है, ठीक है। इसके ऊपर कंप्लीट वीडियो सीरीज़ बनाई है, आप मेरा जो है डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वो फॉलो कीजिए। एक पीसीबी फीमेल कनेक्टर चाहिए, अगर ये कनेक्टर नहीं भी होगा तो डायरेक्ट हम सोल्डर कर देंगे। हमें एक चाहिए स्मार्टफोन जो आप सभी के पास होता है, अभी लॉकडाउन के बाद तो बच्चे बच्चे के पास है, ठीक है ना, स्मार्टफोन। ओके। और एक चाहिए हमें P ten board. P ten board जो अलग अलग कलर का आता है, जिस कलर का आप चाहें उस कलर का आप इसे परचेस कर सकते हैं, ठीक है, सभी सेम होते हैं। ओके। इसके बाद हमें चाहिए एक मोबाइल चार्जर या पावर बैंक, इसको पावर देने के लिए, ठीक है। ये फाइव वोल्ट का पावर सप्लाई आपको चाहिए सिंपली इसको पावर ऑन करने के लिए, जिसको एक यूएसबी केबल के थ्रू इस बोर्ड से कनेक्ट कर देंगे तो ये चलने लग जाएगा, ठीक है। तो मेन चीज़ें जो चाहिए आपको एक p10 board और एक NodeMCU चाहिए, बाकी चीज़ें तो आप कहीं से भी अरेंज कर लेंगे, स्मार्टफोन सभी के पास होता है। तो केवल इतने कम सामान में ये पूरी क्लॉक बन जाएगी, ठीक है। देखिए यहाँ पर हमारा ये NodeMCU, इसमें D zero, D one, D two, D three, D four, इसके बाद यहाँ पर D five, D six, D seven, ये इसकी पिन्स है, है ना। और यहाँ पर पी टेन की पिन्स है, देखिए ये, ये NodeMCU है, इसकी ये पिन्स है। और p10 board का जो ये कनेक्टर है, इस कनेक्टर में कहाँ पर कौन सी पिन कनेक्ट होगी वो यहाँ बता रखा है, ठीक है। यहाँ पर ये जो कनेक्टर है ना, ये कनेक्टर यहाँ पर मैंने ये बता रखा है आपको, ये कनेक्टर से इसकी ये पिन्स होती है, टोटल सिक्सटीन पिन्स होती है p10 board में, ठीक है। इसकी केवल कुछ ही पिन्स जो हमको यूज़ करनी है। देखिए ए और बी जो है डी जीरो डी सिक्स से कनेक्ट होंगे और ये क्लॉक लैच और डेटा जो है यहाँ पर कनेक्ट होंगे डी फाइव, डी थ्री और डी सेवन से। इनको आप डायरेक्ट सोल्डर करके कनेक्ट कर लीजिए, चाहे तो एक कनेक्टर बना के कनेक्ट कर लीजिए, कैसे भी कर लीजिए। यहाँ पर इसका जो है एक पूरा कंप्लीट Circuit Diagram है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको कनेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना रहेगा, इन सब पिन्स को जोड़ने के बाद आपको जो है इसमें एक सॉफ्टवेयर लोड करना है। बहुत ही आसानी से होगा, निश्चिंत रहिए, प्रोग्रामिंग की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट सॉफ्टवेयर इसमें लोड करना सिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा मेरे ब्लॉग का। उस ब्लॉग के ऊपर मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है NodeMCU के बारे में और Esp8266 के बारे में, ठीक है। तो फ़िलहाल ये जो क्लॉक का जो पेज है इसके ऊपर हम आए हैं, यहाँ पर उस क्लॉक को कैसे बनाना है इस पेज के ऊपर आए हैं, ठीक है। इस, इस पेज पर आपको ये वीडियो भी मिलेगा, आप ये वीडियो भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके नीचे सारे इंपॉर्टेंट इमेजेस जो है, Circuit Diagrams और इन्फॉर्मेशन वो सभी आपको यहाँ मिल जाएगी। तो ये आइटम्स जो हमें चाहिए तो उनकी लिस्ट है। इसके नीचे जो है आपको मिलेगा कि इसका Circuit Diagram क्या है। और फाइनली हमें एक सॉफ्टवेयर जो है इसमें अपलोड करना पड़ेगा। तो जो सॉफ्टवेयर है उसे हम फर्मवेयर कहते हैं और वो फर्मवेयर आपको यहाँ से डाउनलोड करने पे मिल जाएगा। इस डाउनलोड बटन को दबाने पर आपको अलग एक पेज ओपन होके दिखाई देगा। दोस्तों इस पेज के ऊपर एक टाइमर लगा हुआ है और साथ में एक वीडियो दिया है। आपको जो है इस वीडियो को एक बार प्ले करना है। एक बार इसको प्ले कर लेंगे इस ब्लॉग के ऊपर तो फिर आपका जो है सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा आपके कंप्यूटर में। और फिर उस सॉफ्टवेयर को कैसे अपलोड करना है इस वीडियो में आगे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आपको केवल इतना करना है कि इस वीडियो को एक बार मेरे ब्लॉग पर जाके प्ले कर देना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको पूरा यहाँ पे प्ले कर लेंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन वापस एक बार मिल जाएगी, सब कुछ आपके सामने एक बार रिवाइज हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, देखिए ये लिंक अपने आप खुल जाएगा वीडियो प्ले होने के बाद। अब आप क्या करेंगे, इसको डाउनलोड कर लेंगे। कैसे करना है, यहाँ पर ऊपर जो है डाउनलोड का बटन दिया गया है, इसको एक बार दबाएंगे और सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैंने जो है क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हुआ है, तो क्रोम ब्राउज़र में जो अपलोड होता है, डाउनलोड होता है, वो यहाँ पर आपको दिखना शुरू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है। तो अब हमने ओपन इन फोल्डर किया है और जैसे ही आप करेंगे तो आपको एक जिप फाइल दिखाई देगी। इस जिप फाइल को आप यहाँ पर अनजिप करेंगे राइट क्लिक करके, अनजिप यहाँ पर करेंगे तो जैसे ही आप इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं तो यहाँ पर कुछ और फाइल्स आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो इन फाइल्स में आप देखेंगे कि यहाँ पर ये जो फाइल है ये इसका कोड है और ये सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू इस पर ये कोड अपलोड होगा, ठीक है। तो जो फ्लैशर है ई एस पी फ्लैशर, ये हम इसको रन करेंगे। और अभी देखिए यहाँ पर कॉम पोर्ट में कोई कॉम नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी हमने NodeMCU कनेक्ट नहीं किया है, ठीक है। तो हम एक यूएसबी केबल के थ्रू NodeMCU को यहाँ कनेक्ट करेंगे तो हमें यहाँ पर जो है कॉम पोर्ट दिखाई देना शुरू हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। तो अभी हम क्या करेंगे कि मैं आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाता हूँ। ये हमारा जो है p10 board है और ये NodeMCU है। इस NodeMCU में हम कनेक्ट करेंगे USB cable, simple micro USB cable है ये जो आपके पुराने मोबाइल फ़ोन्स को रिचार्ज करने में काम आती थी, अभी जो है सी टाइप चलती है, ये डिफरेंट टाइप है। इसको हम यहाँ पर ऐसे कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद हम अपने कंप्यूटर से जोड़ेंगे, ठीक है। तो हम अपने कंप्यूटर से जैसे ही इसको जोड़ते हैं आप देखेंगे कि इसमें कॉम्पोर्ट आ जाएगा। ये कंप्यूटर से मैंने कनेक्ट किया और अभी देखिए अपने कंप्यूटर में डिवाइस मैनेजर में जाएंगे और आप देखेंगे कि जो हमने ऐड किया है हमारा, तो इसको कॉम्पोर्ट इशू हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए ये कॉम थर्टीन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो हमारे जो कनेक्ट किया है उसका ड्राइवर प्रॉपर डला हुआ है और ये कॉम्पोर्ट यहाँ पर आ गया है। तो अभी हम वापस जाएंगे अपने फ्लैशर सॉफ्टवेयर पर, ई एस पी फ्लैशर सॉफ्टवेयर को फिर से ओपन करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और ओपन करने के बाद हम फिर से इसमें कोड अपलोड करेंगे। देखिए एक बार रिफ़्रेश दबाएंगे, रिफ़्रेश दबाने के बाद वापस यहाँ पर करेंगे तो देखिए कॉम थर्टीन दिखने लग गया जो कि हमारा NodeMCU है, ओके। इसमें यहाँ पर जो सीरियल की स्पीड है ये eleven fifty two zero zero, इसी को सेट करके रखेंगे, है ना। और यहाँ पर देखिए ये फ़ाइल हमें ब्राउज़ करनी है, कहाँ पर, यहाँ बिन फाइल है ये, इस फाइल को यहाँ ब्राउज़ करनी है। तो एड्रेस हमें पता है कहाँ पर, डाउनलोड्स में। तो हम जाएंगे बिन फाइल को ब्राउज़ करेंगे। तो हम यहाँ पर कहाँ पे जाएंगे, अभी डाउनलोड में जाएंगे हम। डाउनलोड में जाने के बाद हमको ये फ़ाइल मिल जाएगी और ओपन करेंगे। तो जैसे ही हम ओपन करेंगे इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, सेलेक्ट किया और ओपन किया और अभी देखिए यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसी को सेट किया हुआ रहने देंगे, ये वाला zero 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 X, ठीक है। तो और फिर फ्लैश का बटन दबाएंगे। जैसे ही फ्लैश का बटन दबाएंगे आप देखेंगे अपने NodeMCU में कुछ लाइट्स जो है वो ब्लिंक करना शुरू हो जाएगी, मतलब कोड उसमें अपलोड होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही अपलोडिंग कंप्लीट होगी तो एक मैसेज हमें स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा डन का, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है लाइट ब्लिंक करना शुरू हो गई, आपको दिखाई नहीं दे रही होगी। चलिए मैं थोड़ा सा इस पर अंधेरा कर देता हूँ तो आपको लाइट जो है वो ब्लिंक करती हुई दिखाई देगी, ये देखिए, ठीक है। इसमें अभी जो है कोड अपलोड हो रहा है, ओके। तो अब हम क्या करेंगे कि एक मैसेज आएगा, जैसे कोड पूरा अपलोड हो जाएगा ना, स्क्रीन के ऊपर आपको एक मैसेज दिखाई देगा, इस मैसेज को हमें ओके करना है और फिर इसको जो है पूरा डिस्कनेक्ट कर देना है। कोड हमारा जो है अपलोड हो चुका है और अब हम क्या करेंगे, हमारी जो यूएसबी केबल है वो इससे निकाल देंगे NodeMCU से और इसको जो है पूरा हम p10 board में लगा देंगे और फिर इसको पावर देंगे। पावर इसको यूएसबी से दिया गया है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर लगा देता हूँ पूरी तरह से और फिर आपको बताता हूँ कैसे ये वर्क करेगा, ठीक है। अभी देखिए हमने केवल इसको जो है प्रोग्राम किया है, अभी हमें इसे इंटरनेट कनेक्शन भी देना पड़ेगा, है ना। अभी बिना इंटरनेट के ये चलेगा नहीं। अभी हम इसको यहाँ पे जोड़ दिया और इसको पावर ऑन किया और हम अपने स्मार्टफोन में जाएंगे। स्मार्टफोन में हम जाएंगे हॉटस्पॉट की हॉटस्पॉट की सेटिंग पे, ठीक है। तो ये जो हमारा हॉटस्पॉट है इसमें आपको क्या करना है कि आपका जो एस एस I D है वो आपको चेंज कर देना है। यहाँ पर एस एस I D आपको लिखना है मनमोहन स्पेस पाल, एम और पी जो है कैपिटल लिखना है, ठीक है। और साथ में पासवर्ड जो है मेरा मोबाइल नंबर है eight nine eight nine eight one one three nine seven, ठीक है। तो as it is S S I D और पासवर्ड आपको यही रखना पड़ेगा, तभी आपका जो है ये p10 clock internet से कनेक्ट होगा, अदरवाइज़ ये इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल सेटिंग है, आप कर लेंगे। इसके बाद आप अपना हॉटस्पॉट ऑन कर लेंगे। तो अब आपने हॉटस्पॉट ऑन कर लिया, इसके बाद क्या करना है, देखिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अब जो है काम बहुत ही आसान हो गया, आपने इंटरनेट कनेक्शन भी उसको दे दिया है और आपने सॉफ्टवेयर भी उसमें अपलोड कर दिया। अब बस इसको पावर देना है। तो जैसे ही आप इसको पावर देंगे, पावर देने के बाद ये अपने आप ही सर्च करेगा उस इंटरनेट कनेक्शन को, ठीक है। कौन से इंटरनेट कनेक्शन को, Manmohan Pal, और पासवर्ड क्या है उसका, मेरा मोबाइल नंबर, ठीक है। तो अब ये जैसे कनेक्ट होता है दो सेकंड में इसमें टाइम स्टोर हो जाएगा और ये डिस्प्ले करना शुरू कर देगा। ये टाइम जो है इंटरनेट से लोड हो रहा है, इसलिए टाइम हमेशा इसमें करेक्ट ही बताएगा, ओके। तो बहुत ही अच्छा और रिलायबल क्लॉक है ये, ठीक है। टाइम इसमें हमेशा करेक्ट बताएगा, इसमें टाइम सेट करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। और जितने भी क्लॉक बनाएंगे उसमें इवन एक एक सेकंड तक जो है टाइम हमेशा सेम ही चलेगा, ओके। और काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस है इसका, अंधेरे में भी और उजाले में भी, डे टाइम और नाइट टाइम दोनों में ये बहुत ही अच्छे से दिखाई देती है, ठीक है। इसको आप आउटडोर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, इंडोर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में ये पोर्टेबल है, आप इसको कहीं भी कैरी कर सकते हैं। और हाँ, इसमें जो मैसेज स्क्रॉल करता है नीचे, तो इसको एडवर्टाइजिंग के लिए भी बहुत अच्छे तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप, आप किसी को गिफ्ट करना चाहते हैं क्लॉक, तो वो भी हो सकता है। आपका मैसेज और नंबर जो है इसमें डिस्प्ले होता हुआ दिखाई देगा। और इसका सारा रॉ मटेरियल मेरे पास अवेलेबल है, आप बना हुआ क्लॉक भी मुझसे ऑर्डर कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much, have a good day, love you all.